राकेश जुन जुन वाला जिनको भारत का वारेंग बफेट कहा जाता है इंडियन स्टोक मार्केट के बिग बुल कहे जाने वाले राकेश सर्थ अब हमारे बीच नहीं रहे है बट मेरा मानना है दो लेजन नेवर डाए वो हमारी यादों में हमेशा रहेंगे जब भी टाइटन के स्टोक में ट्रेड करेंगे हम तो उनकी यादे आती रहेगी पांच अजार से सोला अजार करोर की जर्नी आज खत्म हुई अब वो हमारे बीच नहीं रहे केवल 62 यर्स की उम्र में उनका नितन हो गया वो हमारे लिए बहुत ही दुखत गटना है हमारी इस्वर से यही प्रातना है के उनकी आत्मा अमर रहे उनकी कुछ लर्निंग है जो मुझे बहुत ही ज्यादा पसंद आई उनकी चर्चा में यहाँ पर करना चाऊंगा देखो बोस कोई भी बड़ा सेलिब्रिटी हो उनके जीवन में अपस एन डाउन आते हैं कई कॉंटरवर्सिस भी होती है बट आज हम यहाँ पर वो सब भूल कर उनकी एक लर्निंग के बारे में बात करेंगे वो हमेशा अपने नाम के पीछे ट्रेडर कम इन्वेस्टर बोलते थे उनके इंटर्यू से मुझे एक जो सीख मिली थी वो मैं आपके साथ यहाँ पर सेल करना चाहता हूं उन्होंने कहा था कि मार्केट में ट्रेडिंग करके भी पेशा बनता है सोट सेल करके भी पेशा मिलता है तगड़ा वाला इस चीज़ पर मैंने भी ध्यान दिया और सीखा कि सोट सेल और ट्रेडिंग के दर्मियान जो पेशा बनता है उनको हम इन्वेस्मेंट करके बड़ा पेशा बना सकते हैं और नेक्स्ट बिग बुल की जर्नी स्टार्ट कर सकते हैं ये एक लर्निंग को मैंने एपलाई किया और मैं आज एक सकसेशफुल ट्रेडर कम इन्वेस्टर बन पाया एसी कहीं लर्निंग वो हमें देकर गए हैं जिनकी वीडियो बनाने बेठे तो 30 से 40 वीडियो बनेगी अगर आपको भी एसी लर्निंग चाहिए तो कॉमेंट बॉक्स में मुझे बताना पूरी सीरीज लेकर आएंगे हम आपके लिए आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइट कर दीजेगा और अपने दोस्तों के साथ सेर कर दीजेगा फिर मुलाकात होगी गुडबाइ नेक्स्ट बिग बुल जै हिंद